मुश्किल राहों में भी बिल्कुल आसान सा सफ़र लगता है कि मुश्किल राहों में भी बिल्कुल आसान सा सफ़र लगता है, ये कुछ और नहीं, बस मेरे पिता के दुआओं का असर लगता है। तो फ्रेंड्स, मैं आपकी दोस्त सुधा सिंह, विकलांग साथी ट्रस्ट के दिव्यांगम चैनल से आप सबका स्वागत करती हूँ और आशा करती हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं एक नई कहानी लेकर हाजिर हूँ, फादर्स डे। है ना, हमारे पिता ही एक ऐसे होते हैं जो हमें सच्ची राह दिखाते हैं। और फादर्स डे पर उनकी सुमन झा मैम की एक कहानी, जो गोरखपुर से एक अध्यापि अध्यापिका हैं, उनकी ये कहानी मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। आशा करती हूँ ये कहानी आप लोगों को बहुत पसंद आएगी और आप लोग इस कहानी से एग्री भी करेंगे। तो उनकी ये कहानी है फादर्स डे। आज मिस, आज मिस्टर दास बहुत उदास थे। कारण था फादर्स डे है, इसलिए कम से कम आज तो उसे फ़ोन करना ही चाहिए था, मगर नहीं, अब तक कोई फ़ोन नहीं आया। मिस्टर दास का एक ही तो बेटा है जो अब्रॉड में रहता है और कभी कभार उनके हालचाल पूछ लेता है, दर्द दवाई की चिंता कर लेता है, क्योंकि कौन सा करके देना होता है, उसे फ़ोन से ही तो पूछना होता है और जिम्मेदारी उसकी ख़त्म। मिस्टर दास की पत्नी का स्वर्गवास हो चुका था और एक बेटी है, उसे भी अपने भाई की देखा देखी लव, उसने अपने भाई की देखा देखी लव मैरिज किया, किंतु निभा ना पाई क्योंकि पति देसी हैं, वो परिवार के साथ रहता है, डॉलर में कमाई जो नहीं होती है, साथ ही साथ फराटेदार अंग्रेजी नहीं बोलता। इन्हीं सारे कारणों से बेटी ससुराल में नहीं खप पाई और दूध मुही बच्ची को लेकर डैड के पास आ गई। तर्क ये कि डैड अकेले हैं, कोई देखभाल करने वाला नहीं है, ऊपर से घर में आमदनी अच्छी है, किसी भी ऐशो आराम की क, कोई कमी नहीं है, कोई टीका टप्पड़ी टीका टिप्पणी करने वाला नहीं है, कोई किसी चीज़ में खलल डालने वाला नहीं है। साथ ही दिमाग का वो कीड़ा भी कि जब मेरी भाभी अपने ससुर की जिम्मेदारी नहीं ली तो मैं क्यों, आखिर मैं ही क्यों। साथ ही भाई भी भावुक होकर सतावना देने में नहीं चूकता था। एक तुम ही तो हो कि मैं डैड को पूरी तरह निश्चिंत हूँ तुम्हारे ऊपर छोड़कर, तुम ही हो ना, मैं किसी से भी सुख सुविधा मैं किसी भी सुख सुविधा की कमी नहीं होने दूंगा।
बस तुम डैड का ख्याल रखना। और वो हर संभव ख्याल रखती अपने डैड का और डैड उसका। इस ख्याल के आगे पति का ख्याल उसे शून्य बटा शून्य लगता और ससुराल की आमदनी जैसे ऊँट के मुँह में जीरा लगती। बेटा विदेश में है तो अक्षांश और देशांतर का भी फ़र्क है। यहाँ दिन तो वहाँ रात और वहाँ रात तो यहाँ दिन। रात के लगभग बारह बजे फ़ोन की घंटी बजी। मिस्टर दास अपनी दिनचर्या के अनुसार दवा आदि खाकर सोने के उपक्रम कर रहे थे। मगर नींद कोसों दूर है, दिमाग बेटे पर अटका हुआ है। हड़बड़ाकर उन्होंने फ़ोन उठाया। आवाज़ आई, हेलो डैड। हाँ सॉरी डैड, आज मीटिंग में कुछ ज़्यादा ही बिज़ी हो गया था। विजिटिंग पर विजिटिंग हो रही थी, सांस लेने की भी फुर्सत नहीं मिली। बड़ी मुश्किल से थोड़ा सा समय निकाला है। हाँ डैड, थोड़ा सा टाइम निकाला है। डैड, हैप्पी फादर्स डे। वैसे मैं बहुत भाग्यशाली शाली हूँ डैड, जो आप मेरे पास इतनी आ, मेरे पास इतनी समझदार बहना है, जो आपका इतना ख्याल रखती है। उसने तो बड़े अच्छे से फादर्स डे मनाया होगा ना आपका? फिर भी dad, again I wish you a very happy Father's Day. जब तक मिस्टर दास कुछ कहते कुछ कहते तब तक फ़ोन कट चुका था। उधर बेटे के चेहरे पर संतुष्टि के भाव उमड़ रहे थे कि आखिर मैंने भी तो फादर्स डे का गिफ्ट दे दिया और प्यारी बहना का मेहनताना भेज दिया। साथ ही साथ डैड से बात भी कर ली और उन्हें विश भी कर दिया। मैंने तो अपनी ज़िम्मेदारी का पूर्ण रूप से निर्वाह कर लिया। तो फ्रेंड्स, सुमन झा मैम की ये कहानी फादर्स डे। अभी जल्दी ही फादर्स डे मनाया सब लोगों ने, क्योंकि सबको फेसबुक व्हाट्सएप पर अपने पिता के साथ पिक्चर डालनी थी, तो फादर्स डे मनाना तो बनता है। मैं ये नहीं कहती कि आप फादर्स डे मत मनाइए, आप फादर्स डे ज़रूर मनाइए, लेकिन साल भर उनका ख्याल भी रखिए। एक फ़ोन करके आप उन्हें हैप्पी फादर्स डे बोल दे रहे हैं या उनके लिए कुछ गिफ्ट दे रहे हैं और आप सोच रहे हैं कि साल भर आप उनसे दूर रहते हैं, आप उनसे बात नहीं करते हैं, तो इसकी वजह से एक दिन वो खुश हो जाएँगे। फादर्स डे तो हर रोज़ होता है। जब हम लोग छोटे बच्चे थे, हमारे पिता हमें हर अच्छी बुरी सारी चीज़ें बताते थे, हमारी उंगली पकड़कर चलाते थे। वो किसी एक दिन का इंतज़ार नहीं करते थे कि हम अपने बच्चे को इस दिन चलाएंगे। वो हमें रोज़ अच्छी बातें बताते थे, समझाते थे कि ताकि हम कोई गलत कदम ना उठाएं, ताकि हम कुछ गलत ना कर सकें।
और ना आजकल तो क्या है, बच्चे बाहर अब्रॉड में पढ़ाई कर रहे हैं, वहीं पर सेटल हो जा रहे हैं, जॉब कर रहे हैं। अच्छी बात है। हर माता पिता चाहते हैं कि उनके बच्चे अच्छी जॉब करें, अच्छी पढ़ाई करें और अच्छे से सेटल रहें, अच्छी सी उनकी ज़िंदगी चले। पर फ्रेंड्स, क्या आप नहीं चाहते हैं कि आपके पिता जो आपके लिए इतना तप करते हैं, आपके लिए इतना सब कुछ करते हैं, उन्हें भी तो आपके प्यार की ज़रूरत है। वो आपसे पैसे और दो मतलब दो वक्त की रोटी तो आप देंगे ही, लेकिन उन्हें पैसे की चाहत नहीं होती है। उन्हें चाहत होती है आपके बात, आप उनके पास बैठिए, उनसे बातें कीजिए। आपके थोड़े से टाइम की उनके, उन्हें चाहत होती है। उन्हें चाहत होती है कि हमारा बेटा अब्रॉड में भले है, पर दो मिनट ही सही हमसे बात कर लें। आप फादर्स डे आता है तो एक दिन आप अपने पापा को हैप्पी बर्थडे विश करते हैं और आप सोचते हैं आपने अपना जो है पूरा कर दिया, अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया है। पर नहीं, आप यहाँ पर अपना फ़र्ज़ नहीं पूरा करते हैं, आप सिर्फ दिखावा करते हैं कि मैंने एक दिन अपने पापा को विश किया, अपने पापा के लिए गिफ्ट दिया। जबकि पापा का तो पर, पूरा दिन होता, माँ का तो पूरा दिन होता है। कोई एक दिन ना मदर्स डे के लिए बना हुआ है, ना कोई फादर्स डे के लिए बना हुआ है। और मैं लड़कियों से भी ये कहना चाहती हूँ कि अगर आपकी भाभी आपके पिता की सेवा नहीं कर रही है तो ज़रूरी नहीं कि आप अपने ससुर का साथ छोड़ के आप अपने पिता की सेवा करें। आप अपने पिता को की सेवा और अपने ससुर की सेवा दोनों साथ में करें। उन्हें भी एक फ्रेंड्स मिल जाएंगे आपस में एक दूसरे से सुख दुख शेयर करने का, और आपको भी आराम रहेगा कि आप अगर उन्हें थोड़ा कम भी टाइम देंगे ना तो उन्हें आपसे कोई शिकायत नहीं होगी। जानते हैं क्यों? क्योंकि वो दोनों हम एज होंगे और अपनी सुख दुख की सारी बातें एक दूसरे से शेयर कर लेंगे। तो लड़कियों को भी मैं ये नहीं कहती हूँ कि आप अपना ससुराल छोड़ के अपने पिता की सेवा कीजिए, आप अपने पिता की और ससुर की दोनों लोगों की सेवा कीजिए। और मैं लड़कों से भी अनुरोध करती हूँ कि प्लीज़ एक दिन फादर्स डे मत मनाइए। आप के लिए हर रोज़ फादर्स डे होता है। अगर आपके पिता ने आपको उंगली पकड़ के चलना ना सिखाया होता तो शायद आप इस मुकाम पर ना होते। तो फ्रेंड्स, मैम की ये कहानी, सुमन झा मैम की ये कहानी मुझे सच में बहुत पसंद आई और मैं आशा करती हूँ आप लोगों को भी बहुत पसंद आई होगी। और कहते हैं ना कि अपने बच्चों पर आँच तक नहीं आने देता, कि कहते हैं ना कि अपने बच्चों पर आँच तक नहीं आने देता, पिता अपने बच्चों को कभी भी नहीं रोने देता। ये बात तो सही है ना कि जब हम छोटे बच्चे थे तब हमारे पिता और हमारी माता हमें कभी भी नहीं रोने देते थे, तो आज बुढ़ापे में हमें उनकी उतनी ही देखभाल करनी चाहिए।
और एक बात और फ्रेंड्स, जिसके पिता नहीं हैं उसे शायद अपने पिता की अहमियत का पता है कि जैसे कहते हैं ना कि सारा ज़माना एक तरफ, कि सारा ज़माना एक तरफ और कंधे पर बाप का हाथ एक तरफ। जिसके ऊपर पिता का साया होता है वो इंसान सच में बहुत लकी होता है। तो आप अपने पिता के साये को हमेशा बनाए रखिए और मैं आप लोगों से गुजारिश करती हूँ कि हर दिन फादर्स डे मनाइए। और फेसबुक और व्हाट्सएप पर स्टेटस लगाने के लिए ही नहीं, आप जो है रोज़ फादर्स डे मनाइए। सिर्फ एक दिन फ़ोटो खींचकर उनकी फ़ोटो फेसबुक पर अपलोड किया जाए कि आज फादर्स डे पर मैंने पिता को ये गिफ्ट दिया या मैंने फादर्स डे मनाया, तो ये काम मत कीजिए। आप रोज़ फादर्स डे मनाइए, रोज़ फ़ोटो अपलोड कीजिए। <laughs> तो फिर मैं इसी के साथ मिलती हूँ एक नई कहानी के साथ, एक नए जोश के साथ। तो तब तक के लिए बाय।